हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। यूएसए या और भी यूरोपियन कंट्रीज को ये लगता है कि जिन देशों के साथ उनके संबंध अच्छे नहीं हैं, अगर उनके ऊपर बढ़ चढ़कर सैंक्शंस लगा दिया जाए तो उन सब देशों का इकोनॉमिक एक्टिविटीज रुक जाएगा, जिसके कारण वो देश ऑटोमेटिकली कोलैप्स कर जाएगा। ठीक इसका विपरीत होता हुआ दिख रहा, जहां पे वो सारे देश बढ़ चढ़कर क्लोज आ रहे हैं जिनके ऊपर सैंक्शंस लगाया गया था। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से North Korea और Iran बीते कुछ सालों में काफी पास आए हैं और इसके पीछे का वजह यूएस है। इस वीडियो में आगे बढ़ो इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो नॉर्मली क्या होता है कि कुछ देश मिलके अलायंस या कोई ग्रुप क्रिएट करते हैं, जिसको अगर आप बाहर से पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि उस ग्रुप का जो ऑब्जेक्टिव है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी को बढ़ाना है, अपने पॉलिटिकल रिलेशन को और मजबूत करना है। लेकिन साथ में कहीं ना कहीं अगर कुछ देश एक ग्रुप का मेंबर होते हैं तो जाहिर सी बात है उनके बीच में जो रिलेशन होते हैं वो मजबूत हो जाते हैं, और चांसेस ये भी होता है कि ये सारे देश मिलके एक जो कॉमन या जो कॉमन एनिमीज है उनके खिलाफ ये काम करेंगे। तो कहीं ना कहीं जिस देश के खिलाफ ये काम करेंगे वो देश भी सोचेगा कि वो भी किसी ना किसी ग्रुप को ज्वाइन करे या किसी ग्रुप का हिस्सा बने ताकि वो भी अपने आप को प्रोटेक्ट कर सके। तो इसका मतलब ये होता है कि जो ग्लोबल टेंशन होता है वो भी बढ़ता है। ऐसा ही कुछ देखा जा रहा है आज के डेट में, जहां पे यूक्रेन को कम से कम 30 से लेकर 35 देश सपोर्ट कर रहे हैं और लगभग इतना ही देश सपोर्ट कर रहा है इसराइल को भी। इसी बीच अगर North Korea, Iran, Russia अपना ग्रुप क्रिएट नहीं करेंगे तो इनका जो सर्वाइवल है वो खतरे में आ जाएगा। और ये भी बहुत बड़ा वजह है कि क्यों जिस तरीके से North Korea, Iran के ऊपर सैंक्शंस लगाए गए हैं, ये लोग देश भी आपस में अपने जो संबंध है उसको मजबूत कर रहे हैं। अगर हम सिर्फ बात करें North Korea, Russia और Iran की, तो North Korea एक प्रॉपर न्यूक्लियर स्टेट है, जहां पे रशिया भी एक न्यूक्लियर स्टेट है। और सिप्री के वेबसाइट के हिसाब से दुनिया में 12,000 से भी अधिक न्यूक्लियर वॉरहेड है, जिसमें अगर हम समझना चाहें परसेंटेज के टर्म्स में तो ऑलमोस्ट 88% जो न्यूक्लियर वॉरहेड है वो रशिया और यूएस शेयर करता है। तो अगर यूएस जिस अलायंस का हिस्सा है या जिस देशों को वो मदद करता है, अगर यूएस के पास न्यूक्लियर वेपन है तो जो उनके ओपोनेंट है उनके पास भी न्यूक्लियर वेपन है। तो इस बात से भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सिचुएशन कितना ज्यादा टेंस होता हुआ जा रहा। नो डाउट कि North Korea का जो इकोनॉमी है वो almost on the verge of collapse है, क्योंकि North Korea के ऊपर बढ़ चढ़कर सैंक्शंस लगाए गए हैं। लेकिन इसमें से भी कहीं कोई दो राय नहीं है कि North Korea के पास वेपन्स काफी अच्छे अच्छे हैं। और अगर बात किया जाए Iran का, तो Iran को भी इतने हल्के में लेना शायद सही नहीं रहेगा। तो इस चीज को आप इमेजिन करें कि अगर North Korea, Iran, Russia ये सब अगर साथ आके बैठते हैं और एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिफेंस डील साइन करते हैं तो ये लोग उतना ही पावरफुल हो जाएंगे जितना आज के डेट में यूएस है। या कोई भी देश कभी भी ये नहीं चाहेगा कि वो किसी भी न्यूक्लियर स्टेट के साथ डायरेक्टली वॉर में जाए। उसके बाद अगर बात किया जाए तो जब से यूक्रेन और रशिया के बीच में वॉर शुरू हुआ है तब से Iran और रशिया काफी क्लोज आए हैं और बीते कुछ सालों में Iran और North Korea भी काफी क्लोज आए हैं, जहां पे North Korea और Iran के ऑफिशियल्स डायरेक्टली मिले हैं। और वहीं अगर बात किया जाए Iran के बारे में तो Iran बहुत सालों से ये कोशिश करते हुए आ रहा कि वो न्यूक्लियर वेपन को डेवलप करे, और यहाँ पे North Korea एक न्यूक्लियर स्टेट है। तो कहने का मतलब है कि जब भी Iran और North Korea मिलेंगे तो जो पॉसिबिलिटीज होता है न्यूक्लियर प्रोग्राम के डिस्कशन का, वो वो जो एजम्पशन होता है वो काफ़ी बढ़ जाता है। अगर किसी भी तरीके से ये मान लिया जाए कि Iran और North Korea के बीच में न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर बात ना भी हुआ हो, तभी भी ये जो अजम्पशन होता है उसे काफ़ी स्ट्रांग बल मिलता है। और उसके बाद Iran का शहीद ड्रोन है, ये भी काफ़ी अपने आप में केपेबल ड्रोन है। शहीद ड्रोन जब अपने इनिशियल डेज में था तो इसका स्पीड काफ़ी कम हुआ करता था, लेकिन कुछ सालों के बीच में ही शहीद ड्रोन का जो स्पीड है वो भी काफ़ी अच्छा कर दिया गया है। और इनफैक्ट ये उतना ही कॉम्पिटेटिव ड्रोन है जितना कॉम्पिटेटिव ड्रोन यूएस के पास है। ऑलमोस्ट थोड़े बहुत तो डिफरेंसेस होंगे, लेकिन हम Iran के जो ड्रोन कैपेबिलिटीज है उसको भी हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। और उसके बाद जिस तरीके से Iran को पुश किया जा रहा है यूएस, इसराइल, सऊदी अरेबिया इन देशों के द्वारा, तो कहीं ना कहीं Iran भी अपने आप को और भी स्ट्रॉन्गर तरीके से अपने डिफेंस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करेगा। अगर हम बात करें Iran का न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में, तो बहुत बार बेंजामिन नेतन्याहू ये पब्लिकली बोल चुके हैं कि Iran आज के डेट में इसराइल का सबसे बड़ा थ्रेट है। और ये अगर बेंजामिन नेतन्याहू के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो ये बात गलत भी नहीं है। और बहुत सारे डिफेंस एक्सपर्ट या न्यूक्लियर एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि Iran उस हद तक यूरेनियम को एनरिच कर लिया है जिसका कि इस्तेमाल वेपन में किया जा सकता है। ऑफकोर्स क्योंकि न्यूक्लियर प्रोग्राम ये अपने आप में काफी सेंसिटिव और काफी मुश्किल का प्रोग्राम होता है, तो ये कहा जा सकता है कि कंप्लीट तरीके से तो नहीं किया है, लेकिन बहुत हद तक अचीव कर चुका है। और अगर इसे किसी भी तरीके से Russia या North Korea का सपोर्ट मिलता है तो चांसेस काफी हाई हो जाता है कि Iran डेफिनेटली न्यूक्लियर प्रोग्राम या न्यूक्लियर वेपन को अचीव कर लेगा। और जैसे ही Iran अपने न्यूक्लियर वेपन को बना लेगा, वैसे ही जो मिडिल ईस्ट का जो पावर है वो कंप्लीट तरीके से शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि Iran और सऊदी अरेबिया में जो रिलेशन है वो बेहद खराब है। अगर Iran न्यूक्लियर वेपन बना लेता है तो सऊदी अरेबिया का भी जो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव रहेगा वो किसी भी तरीके से न्यूक्लियर वेपन को अचीव करना ही रहेगा। और वैसे देश जिनका North Korea और Iran के साथ रिलेशन अच्छे नहीं है, अगर वो North Korea और Iran के पास आने को लेकर कंसर्न है तो वो गलत भी नहीं है, क्योंकि पास्ट में North Korea Iran को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से मदद कर चुका है और North Korea भी बढ़ चढ़कर अपने वेपन के रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे खर्च करता है। और उसके बाद पिछले साल ही Kim Jong Un Russia गए थे और व्लादिमीर पुतिन से मिले थे, जहां पे उनका इंटरेस्ट था स्पाइंग सैटेलाइट का जो टेक्नोलॉजी वगैरह होता है उसके बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन अचीव करना, जो लेटेस्ट रडार टेक्नोलॉजी होता है उसके बारे में इंफॉर्मेशन अचीव करना। तो चांसेस काफ़ी हाई हैं कि North Korea और Iran मिलके डिफेंस प्रोग्राम या इसी से संबंधित जो इन्फॉर्मेशन है उसको एक्सचेंज करें। और कहने की ज़रूरत नहीं है कि Iran दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट, इसके पास क्रूड ऑयल का रिजर्व है, तो कहीं ना कहीं Iran और North Korea दोनों को एक दूसरे का ज़रूरत है। और उसके बाद अगर बात किया जाए अभी जिस तरीके से इसराइल और Iran के बीच में रिलेशन खराब हुए थे, इसके बावजूद Iran उस तरीके से रिटेलिएट नहीं करता है जिस तरीके से उसे करना चाहिए था। बहुत सारे एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि Iran जानबूझकर उस हिसाब से रिटेलिएट नहीं किया था, अगर वो करता तो शायद पॉसिबिलिटीज काफी हाई होता कि Iran अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम या न्यूक्लियर वेपन को जो अचीव करना चाहता है उस पूरे प्रोसेस में इनको दिक्कत परेशानी होती। तो कहने का मतलब है कि किसी भी देश को आप इतने हल्के में नहीं ले सकते हैं। और साथ में जिस तरीके से यूएस की मनमानी चलते हुए आ रही, ये भी कहीं ना कहीं अब हर किसी को विजिबल है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.